जातिये गणना को लेकर दरसल सुप्रिम कोट में अब सुनवाई टल गई है आपको बदा दें 18 अगस्त को अगली सुनवाई होनी है सर्वे पर अंतरिम रोक लगाने से सुप्रिम कोट ने फिलाल इंकार कर दिया है बिना सुनवाई आदेश नहीं दिया जा सकता है सुप्रि टिकी होई थी सुप्रीम कोट को लेकर सुप्रीम कोट में क्यूंकि आज सुप्रीम कोट का फैसला आना था लेकिन अब सुप्रीम कोट अब अठरा अगस्त को इस पूरे मामले पर सुनवाई करेगी और इसकबर पर ज्यादा जानकारी के लिए हमारे सहयोगी मरगूब आलम उनलाइन पर जुर गया है मरगूब ये बताएए लगतार सभी पॉलिटिकल पार्टियों की नजरेंटी की हुई थी सुप्रीम कोट को लेकर लेकिन अब सुप्रीम कोट ने सीधे इंकार कर दिया उन्होंने कहा कि हम 18 अगस्त को देखेंगे ऐसे में जिस तरीके से अब ऑ पर याजिका करता कि वकील में मानिय नयाजीस से कहा कि चुपी हमारा इसी मामले को लेकर करके 18 तारिंक को यहाजिका लिखते हैं wszानी नयाजिस से कहा कि निया अजिका को थी त्यार几ीम को सुना जाए आज एक ही याजिकात ही इन आजिक हाएँ जो दिख्डल ने सीज़े जब तक हम पूरी बात नहीं सुनेंगे तब तक मैं कोई आदेस नहीं दे सकता हाला कि याधिका करता कि वकिल इस बात पर लगातार का सकते हैं कि प्रे कर रहे ते मानिये नहीं से कि आप यथा इसी की बनाए रखने या मादनिये पर पक्ता उच न्याले के निर्देश पर ज क्योंकि रास्तरकार का पक्त सुनना बहुत जरूरी है अथारा तारीकों सभी आजिकाउप एक साथ सुनवाई होगी तब कह सकते हैं कि आगे क्या होगा देखना पर का लेकिन इस चार दिन का दो वक्त मिला है यही रास्तरकार के लिए बहुत रहत बात है जी